नमस्कार दोस्तों स्वागे था आप सभी का मेरे यूटूब चैनल टेक्निकल गार्णिंग विद अभी में दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करें कड़ी पत्ता की केर की पॉधा गणा हो बूस्तों तो बीडियो में लाश्टिक बने रहेगा और वीडियो के आखरी में आपको एक ट्रिक बताऊंगा ऐसी जादूई खाद इसके लिए जो कि आपके पॉधे को सिर्फ 20-25 दिन में काफी घना बना के देगा तो वीडियो में आखर तक बने रहेगा कोई पार्ट स्किप मत कीजेगा और अगर चैनल पे नए हैं आभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और ब ग्रोथ करता है आप इच्छा करत विंटर में जब टेंपरेचर आपका 10 डिग्री या 15 डिग्री से नीचे चला जाता है तो इसकी ग्रोथ रुख सी जाती है और उपर 40 डिग्री से उपर जाता है तब भी इसकी ग्रोथ रुखने लग जाती है तो एक तरह से आप कह लिज अगर सर्दिया जल्दे श्टार्ट हो जाती है तो नौमबर से ही अन्यथा दिसंबर के बाद से इसकी ग्रोथ डॉर्मेंसी पिरेड में चला जाता है बिलकुल रुक्सी जाती है ग्रोथ थम जाती है तो उसमें आप लोगों को परिशान होने की कोई जरूत नहीं है और जैस फुल की केर करते रही है थोड़ी कंपोस्ट इसमें देते रही है और लास्ट में वीडियो में जो बताऊंगा अगर वो तरिका आपने यूज कर लिया तो आपका पौधा भी काफी घना हो जाएगा तो दोस्तों पहली चीज तो यह हो गई कि इसको टेंपरेचर कितना चा आई यही तभी अच्छा ग्रोथ करेगा अगर आप फुलिस सेडेड में रख देते हैं और इसको सनलाइट नहीं मिलती है दूप नहीं मिलती है तो पौधे की पतियां है यह डार्क होने लग जाती है येलो होने लग जाती है और अभी आप देख सकते हैं मेरे पौधे की कितनी हरी हैं और कितना हेल्दी प्लांट आपको दिख रहा है तो इन्हें ऐसी जगहां पर रखिए जहां दिन के सुबह के करीब तीन से चार गिंटे की धूप मिल जाए और उसके बाद फिर इस पे डारेट सनलाइट ना पड़े तो पौधा काफी अच्छा ग्रोथ है तो आप उसे कम से कम 10 इंच का पौट दे मेरा ये 12 इंच के पौट ग्रोबैग में लगा हुआ है तो कम से कम 10 इंच का पौट दे क्योंकि ये पौधा जमीन में ग्रोव होने वाला है और बड़ा पौधा होता है लेकिन हम इसे गंबले में ग्रोव करते हैं तो इसकी time to time करते रहे तो यह हो गई दूसरी चीज दोस्तों अब इस पे आ जाते है soil mixture कैसा इसका बनाए तो soil mixture के लिए आपको water hold नहीं होना चीए वरना root में problem होने लग जाती है तो कल आज रात हमारे हां बारिस हुई थी देखिए थोड़ी पानी काफी अच्छे से बारिस हुई है और मिट्टी आपको गीली नजर आ रही होगी मैं आपको दिखा दूँ और इतनी बारिस के बाद भी इसमें आपको देखिए मिट्टी पूरी वो है भुरबुरी है मिट्टी में पानी जमा नहीं है कहीं पूरी बारिस के बाद भी इसकी मिट्टी आप देख सकते हैं इस परकार से है इसे ही मिट्टी से चाहिए इसे आप सैंड मिलाके या फिर रायस हस्क मिलाके जू भी आपको अबिलेबल हो उससे आप इसको भुरुरा कर लिजे मिट्टी को फिर उसमें आप लगाए कड़ी पत्ता और फंगस से बचाना जरूरी होता है तो फंगस से बचाने के लिए आप नीम खली हल्दी पाउडर या कोई फंगिसाइट पाउडर का यूच करते रहने हैं अमित अंतराल पे और कड़ी पत्ते को हरा भरा कैसे रखना है इसकी ग्रोथ अगर रुख गई है बिल्कुल ग्रोथ नहीं हो रही है तो ग्रोथ को बूश्ट कैसे करना है इसके लिए मेरी अभी कल की ही एक बीडियो है एपसंट सॉल्ट का यूच कड़ी पत्ते पर तो उसे आप जाके देख सकते हैं आपका भी कड़ी पत्ता अगर इस परकार से अपसंट सॉल्ट आप यूज करते हैं तो कड़ी पत्त बिल्कुल हरा-भरार हैगा इसकी पत्तियां देखे कितनी फूट नहीं रहा है तो हमने इसे cut कर देना है बिल्कुल नीचे से इस प्रकार से देखिए इसे हमने cut कर देखिए जो energy पौधा अपनी इस fruit पे waste कर रहा था अब इसकी branches पे पत्तियों पे जाएगी और यहां से नई leaves नई सूट produce करेगा और पौधा और भी ज्यादा बुसी बनेगा तो इस प्रकार से जो unwanted चीज़े होती है पौधे में कोई leaves बहुत तेज भाग रही है कोई branch तो उसको प्रून कर दीजे मतलब सेप में ले आने के लिए आपको branches की pruning जो seeds निकल रही है इसमें उनकी pruning करते रहना है तभी आपका पौधा बोसी और घहना होगा अब दोस्तों आखर में आ जाते हैं हम कि इसको इसकी अच्छी growth के लिए इसको क्या हमें देना है तो मैं आपको दिखाओं यह देखिए यह मैंने एक बोतल में जो च्छाच होती है हमारे यहां जो दूद को दूद की मलाई निकालके उससे घी बनाते है तो उससे जो बच जब गई है तो इसको हम यूज करेंगे आप किसी भी दही का यूज कर सकते है इसमें देखिए बोतल में काफी टाइट हो गई है और यह मैंने अकर दिखार सके आ है तो उनका जो प्रोसेस होता वर प्रोसेस पौधों के लिए बहुत ही सांदार होता है तो इससे हम यूज करेंगे यूज कैसे करना है मैं आगे आपको वीडियो में दिखाता हूँ तो दोस्तों इसको खोलते समय थोड़ी साओधानी रखिये का अगर इस तरह बोतल पर रखे हो इसमें गैस काफी ज़्यादा बचाती है आप सुन सकते हैं आवाज और जब इसको हम खोलेंगे तो काफी खटी सी स्मेल आ रही है तो इसको थोड़ा आराम आराम से खोलना है हमें और ये काफी अच्छी इसमें मित्र जुआनों की संख्या काफी ज्यादा हो गई है तो इसको यूज करना बहुत ही लावदायक होगा हमारे पौदों के लिए आप भी रख सकते हैं मैंने थोड़ी सी गलती किये कि इसे बीच बीच में हमें ढकन खोलके इसकी गैस निकालते रहना चाहिए था पर मैंने नहीं निकाला है थोड़ा बीची होने के वज़े से ये देखिए दोस्तों बोतल में जो गैस बनी हुई है ये निकल के बाहर आ रही है आप सभी देख सकते हैं तो इस परकार हमें इसको यूज करना है अब हमें करना क्या है इसकी एक गिलास हम इसका छाच का मठे का बिलकुल देखिए इसका कलर भी देखिए एक गिलास हम इसका ले लेंगे ये हमारा जो मग है इसमें एक गिलास हमने इसे ले लिया है और हम दो गिलास इसमें नार्मल वाटर एड़ करेंगे एक गिलास इस मठे में दो गिलास नार्मल वाटर आड़ कर लेंगे और इसे काफी अच्छे से हम देखिए किसी चूल्स की मदद से मिला लेंगे सब अच्छे से और फिर हमें क्या करना है अब दोस्तों कि जो हमारा ग्रो बैग है कड़ी पत्ते का इसके हमें कर लेनी है हलकी गुड़ाई इस प्रकार से और अब हमें इसमें जो हमने ये तयार किया हुआ है इसको इस ग्रो बैग में अच्छे से चारो तरफ से दे देना है आप दोस्तों एक बार जरूर ट्राई करें इसको और ट्राई करने के बाद करीब 15 से 20 दिन बाद आप रिजट देखें और फिर उसको इस वीडियो के माद्यम से कमेंट में जरूर साजा करें कि कैसा experience आपका इसके साथ रहा है दोस्तों अगर जानकारी पसंद आई हो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कोई सुझाओ हो कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें बहुत बहुत धन्यवाद